बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। Welcome to my YouTube channel Falcon Academy. जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम इंग्लिश 523 का कोर्स शुरू किए हुए हैं। इस सिलसिले में आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर 5 है जी, डिस्कोर्स एंड सोशल लिंग्विस्टिक्स के डिस्कोर्स और सोशल लिंग्विस्टिक्स का आपस में क्या तल्लुक होता है। Introduction to speech acts, what is speech acts क्या होते हैं? The speech acts act theory consider language as a sort of action rather than a medium to convey and express thoughts. कि जो स्पीच एक्ट होता है वो जो लैंग्वेज है उसको एक एक्शन के तौर पर देखती है। सिर्फ ज़रूरी नहीं है कि इसकी बजाय कि जो लैंग्वेज है वो सिर्फ एक्सप्रेशन या जो थाट्स है उनको कन्वे करती है, उसके साथ साथ जो स्पीच एक्ट थ्योरी है वो लैंग्वेज को एज ए एक्शन के तौर पर देखती है कि जब आप कोई बंदा एक बात करता है तो वो एक एक्शन परफॉर्म करता है, तो वो उसका स्पीच एक्ट होता है, तो एक्शन पे जोर देती है जो स्पीच एक्ट थ्योरी है। The contemporary speech act theory developed by, जो जो स्पीच एक्ट थ्योरी है ये जो डेवलप की थी ये ब्रिटिश फिलोसफर था जी जे एल ऑस्टिन, इसने ये डेवलप की थी। आपने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपने अपने जहन में रखना है। The later John Searle brought the aspect of the theory into the much higher dimension, और उसके बाद जो सर्ल, जो जॉन सर्ल था उसने इसको मजीद आगे बढ़ाया, उसकी हायर डायमेंशन की तरफ लेके गया इस थ्योरी को। Austin is the one who came up with the findings that people not only uses that language to assert thing but also to do things. तो जो ऑस्टिन था उसने कहा था कि जो लोग हैं वो ना सिर्फ लैंग्वेज को यूज़ करते हैं चीज़ों को फाइंड करने के लिए, बल्कि वो इससे ज़्यादा लैंग्वेज, वो लैंग्वेज को यूज़ करते हैं बाकी ज़्यादा चीज़ें करने के लिए। ये ज़रूरी नहीं है कि लैंग्वेज के यूज़ से हम सिर्फ लोग, चीज़ों को फाइंड आउट कर सकते हैं, बल्कि हम चीज़ों को मज़ीद आगे भी बढ़ा सकते हैं by the use of language. ये ऑस्टिन ने कहा था और ये उसकी स्पीच एक्ट थ्योरी थी। अगर ये डिस्कोर्स है सोशल लिंग्विस्टिक्स के अंदर है जी थ्योरी, थ्योरी क्या होती है? All sort of linguistic communication is comprise comprised of linguistic action. कि थ्योरी ये थी कि जो लिंग्विस्टिक कम्युनिकेशन होती हैं किसी भी लैंग्वेज के अंदर वो लिंग्विस्टिक एक्शन होते हैं। जब बंदा कोई एक बात करता है, कम्युनिकेट करता है किसी दूसरे बंदे से, तो वो एक लिंग्विस्टिक एक्शन परफॉर्म कर रहा होता है, तो यही स्पीच एक्ट थ्योरी है। Previously it was concerned conceived that the verbal basic unit of communication is words, symbols, sentences or some kind of token of all the of all of these, but it was speech act theory which suggested that production of issuance of words, symbols and the basic units of the communication. कि जो पहले हम ये समझते थे कि जो जो लफ्ज़ होते हैं, जो कम्युनिकेशन के अंदर हम अल्फाज यूज़ करते हैं, जो सिंबल यूज़ करते हैं, जो सेंटेंस यूज़ करते हैं, वो ज़रूरी होते हैं हमें कम्युनिकेट करने के लिए। लेकिन बाद में जो स्पीच एक्ट थ्योरी थी उसने इस चीज़ पे जोर दिया कि जब हम ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, हम ये सारे सेंटेंस, हम वर्ड्स वगैरह यूज़ करके कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, तो बेसिकली हम आपस में एक एक्शन परफॉर्म कर रहे होते हैं। तो एक्शन के ऊपर जोर दिया था, लिंग्विस्टिक एक्शन का नाम उसने दिया था इस चीज़, इन चीज़ों को। तो the meaning of these basic units was considered as the building blocks of mutual understanding between the people intend to communicate. और ये जो मीनिंग्स थे, इन जो बेसिक यूनिट्स हैं, जो इनके मीनिंग्स थे, वो बेसिकली बिल्डिंग ब्लॉक्स थे कि वो लोगों में आपस में की अंडरस्टैंडिंग को शो करते थे कि जो लोग आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं उनके अंदर इतनी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग है कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, वो जो जो बेसिक यूनिट्स हम वो आपस में बात करने के लिए यूज़ कर रहे होते थे, वो उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को यूज़ करते, को शो करते हैं।
आगे है जी, the theory emphasizes that the utterances, utterances have a difference or specific meaning to its user and listener other than its meaning according to the language. तो ये जो थ्योरी है ये इस चीज़ पे जोर देती है कि ये जो अटरेंसेस थे, ये, ये जो, अ, सेंटेंसेस है, ये जो अल्फाज थे, जब जिनके ज़रिए वो कम्युनिकेट करते हैं तो उनके जो मीनिंग होते हैं वो कंटेक्सचुअल बेस होते हैं, उनके स्पेसिफिक मीनिंग होते हैं उन लोगों को ये समझ में जो होते हैं, बल्कि वो मीनिंग नहीं होते जो कि लैंग्वेज के एक्चुअल मीनिंग होते हैं। मतलब ये इस थ्योरी में वो इस चीज़ पे जोर देता है कि जो लोग आपस में कम्युनिकेट करते हैं तो उनके अपने स्पेसिफिक मीनिंग्स को वो यूज़ करते हैं, लेक्सिकल मीनिंग को वो छोड़ देते हैं। तो इस चीज़ के बारे में वो बात कर रहे हैं। The theory further identify that there are two kinds of utterances, और इस थ्योरी के मुताबिक, अ, दो काइंड्स हैं अटरेंसेस की, कौन सी? Con-, constative and performative utterances, constative और परफॉर्मेटिव। और अगर हम constative, uh, utterance is something which describes or denotes the situation, और जो कॉन्स्टेटिव अटरेंस है ये जो सिचुएशन है उसको डिस्क्राइब करती है in relation with the fact of true और फॉल्स, के वो जो, अ, सिचुएशन है वो ट्रू है या फॉल्स है उसको ये डिस्क्राइब करती है कॉन्स्टेटिव अटरेंसेस। अटरेंस जो होती है ये चीज़ पे फोकस करती है। आगे जी डिस्कोर्स एज एंड सोशियो लिंग्विस्टिक के अंदर एग्जांपल आपको दे रहा है, टीचर आस्क्ड ओलिविया वेदर, तो ये आपको एक एग्जांपल दे रहा है, अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, छोड़ दें तो फिर भी कोई ज़्यादा मसला नहीं है, वो आपको, अ, कौन-, जो, अ, एक एग्जांपल दे रहा है। आगे जी the performative utterances are something which does not describe anything at all, और जो परफॉर्मेटिव अटरेंस है वो किस चीज़ को डिस्क्राइब नहीं करती, तो ये आपने फ़र्क महसूस दोनों में आपने फ़र्क वाज़ेह करना है। The utterance, utterances in the sentence are in the part of the sentences are normally considered as having a meaning of its own. और जो अटरेंस होती है किसी भी सेंटेंस के अंदर, या जो किसी भी सेंटेंस का एक पार्ट होती है, वो कंसिडर हम यही करते हैं कि वो उसके अंदर एक ख़ास मीनिंग होगा, कि वो एक ख़ास मीनिंग को कन्वे करेगी, क्योंकि अटरेंसेस के ज़-, ज़रिए ही हम, हम अपनी बात को अगले तक पहुँचाते हैं, क्योंकि उनका एक ख़ास मतलब होता है। ठीक हो गया। आगे है जी Austin divide speech act into three different categories. जो ऑस्टिन था उसने स्पीच एक्ट थ्योरी को तीन कैटेगरीज के अंदर डिफाइन कर दिया। लोकेशनरी एक्ट क्या होता है, पहला था लोकेशनरी, दूसरा था इलोकेशनरी और दूसरा परी, अ, पर लोकेशनरी एक्ट। तो ये वो तीन, अ, डिफरेंट कैटेगरीज थी जिसके अंदर, अ, ऑस्टिन ने इनको डिवाइड किया। लोकेशनरी एक्ट होता है this is the act of saying something, ये कुछ कहने का एक एक्ट होता है कि इसके जरिए हम कुछ कहते हैं। It has a meaning and it creates an understandable utterance to convey or express. इसका एक खास मतलब होता है, जब हम कोई चीज़ बात करते हैं लोकेशनरी एक्ट के जरिए तो उसका एक खास मतलब होता है जो कि अगले बंदे को पता चल जाता है, तो उसको हम लोकेशनरी एक्ट कहते हैं। और इलोकेशनरी एक्ट होता है it performed as an act of saying something और as an act of oppose to saying something. तो इसके ये एक एक्शन होता है इलोकेशनरी एक्ट जिसको हम परफॉर्म करते हैं कुछ कहने के लिए, या और as an act of oppose to saying something, या हम कुछ कहने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं, या हम किसी चीज़ का इनकार करने के लिए जो अटरेंस बोलते हैं उसको इलोक्यूशनरी एक्ट कहते हैं। और जो पर लोकेशनरी एक्ट होता है, it normally creates a sense of consequential effects on the audiences. जो पर लोकेशनरी एक्ट होता है ये एक सेंस ऑफ इफेक्ट क्रिएट करता है ऑडियंस के ऊपर कि आपने, आपने ऑडियंस की बात को समझा है, तो आप जो एक, अ, हिंट देते हैं उसको हम पर लोकेशनरी एक्ट कहते हैं। तो ये वो तीन एक्ट हैं जो कि, अ, ऑस्टिन ने तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया था। आगे जी types of speech acts. Speech acts की कौन कौन सी टाइप्स, टाइप्स होते हैं? There are various kinds of speech acts. जो स्पीच एक्ट्स होते हैं उनकी मुख्तलिफ किस्म की, अ, टाइप्स होती हैं। Yet the following classified by John Searle have received particular attention. इनमें से जो फॉलोइंग जो जॉन सर्ल ने पेश की थी वो ज़्यादा प्रोमिनेंट है इनमें। एक है जी पहली representatives. Representatives commit a speaker to the truth of the of an expressed proposition. Paradigm cases, asserting, setting, stating, concluding, boasting, describing, suggest, suggesting. तो ये रिप्रेजेंटेटिवनेस की एक थ्योरी, एक मतलब, एक स्पीच एक्ट की ये काइंड है जिस जो, जो स्पीकर होता है वो एक एक्सप्रेशन को जो कि ट्रू होती है, या जो एक commit speaker to the truth of an express proposition, जो कि एक, एक प्रेपोजिशन जो कि एक सच्ची होती है उसको डिस्क्राइब करता है, इसके अंदर रिप्रेजेंट करता है। आगे जी कमिसेसिव क्या होती है? Commit speaker to form to some future action. जो कमिसेसिव्स होते हैं उसमें जो फ्यूचर एक्शन होते हैं, जो फ्यूचर में जो काम होने होते हैं वो कमिट करता है स्पीकर, तो उसको हम कमिसेसिव्स कहते हैं। पैराडाइम केसेस होते हैं इसमें प्रॉमिस वगैरह इसमें आ जाते हैं, और थ्रेटनिंग या वार्न करना आप लोगों के मैं, मैं फ्यूचर में आपके साथ ये करूँगा वो ये करूँगा, तो ये सारे एक्शन जो होते हैं ये कमिसेसिव्स के अंदर आ जाते हैं। ये दो टाइप्स हो गए। तीसरी है जी इसकी directives. Directives are used by speaker who attempts to get the addressee to carry out an action. Directives में आर्डर्स वगैरह होते हैं, इनवाइटिंग हो गया, डेयरिंग हो गया और इंटरिंग वगैरह हो गया, ये तो ये सारी चीज़ें डायरेक्टिव्स के अंदर आती हैं कि आप आर्डर दे रहते हैं कि इस एक्शन को परफॉर्म करो। आगे जी डिक्लेरेशन आते हैं, effect and immediate change of affairs. Declaration के अंदर होता है जी इमीडिएट चेंज ऑफ अफेयर्स होते हैं, मिसाल के तौर पर पैराडाइम केसेस होते हैं, डिक्लेरेशन होती है, बैप्टाइजिंग होता है, रिजाइनिंग होता है, फायरिंग होता है। तो ये डिक्लेरेशन तो क्या आपने डिक्लेयर करना होता है किसी चीज़ को, तो ये चौथी टाइप है। आगे एक्सप्रेसिवनेस, आपने express some some sort of psychological state, आपकी जो साइकोलॉजिकल स्टेट है उसको आप एक्सप्रेस करते हैं under the heading of expressive. तो ये वो मुख्तलिफ टाइप्स हैं जिनको आपने वन बाय वन याद रखना है। आगे है जी discourse analysis examine stretches of language, language in their linguistic and extra linguistic context. जो डिस्कोर्स एनालिसिस है वो एग्जामिन करता है मुख्तलिफ जो लैंग्वेज के स्ट्रेचेज, स्ट्रेचेज होते हैं देयर लिंग्विस्टिक एंड एक्स्ट्रा, और उनको लिंग्विस्टिक और एक्स्ट्रा लिंग्विस्टिक कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से जो मुख्तलिफ लैंग्वेज के जो स्ट्रेच जो यूज़ होते हैं उनको डिस्कोर्स एनालिसिस वो स्टडी करता है। It's is to uncover regularities which could not counted for an essential level of by connecting language bits. और ये अनकवर करता है कि वो कौन कौन से रूल्स यूज़ होते हैं जो कि मुख्तलिफ लैंग्वेज बिट्स को आपस में जो-, जोड़ने के लिए इस्तेमाल होते हैं। Among the theoretical lines that have been pursued in the treatment of the discourse is the speech act theory. और इसके लिए जो थ्योरेटिकल लाइंस जो हैं, जो डिस्कोर्स एनालिसिस के अंदर जिनके जरिए डिस्कोर्स एनालिसिस जो लैंग्वेज बिट्स को स्टडी करता है उसको हम स्पीच एक्ट थ्योरी कहते हैं कि किस तरह लोग स्पीच एक्ट थ्योरी इस चीज़ को स्टडी करती है किस तरह लोग लैंग्वेज को यूज़ करते हैं और लिंग्विस्टिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं। तो ये सारी चीज़ें स्पीच एक्ट थ्योरी के अंदर हम पढ़ते हैं और एज ए होल हम इसको डिस्कोर्स एनालिसिस के अंदर पढ़ते हैं। Although at its inception this paradigm was not meant to be model of discourse analysis, लेकिन जो जब ये शुरू शुरू में ये जो पैराडाइम था स्पीच एक्ट थ्योरी का, इसको हम डिस्कोर्स एनालिसिस के अंदर हम इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते थे, लेकिन आज के दौर में ये एक ख़ास इंपॉर्टेंट इख्तियार कर चुका है, इसकी एक ख़ास इंपॉर्टेंस बन चुकी है। आगे जी speech act and society, speech act theory का सोसाइटी के ऊपर क्या किरदार है इसको हम अब देखेंगे। Speech act theory and society, कि स्पीच एक्ट थ्योरी का सोसाइटी के ऊपर क्या किरदार होता है। Speech act theory is a subfield of pragmatics concerned with the ways in which words can be used not only to present information but also to carry out action. कि जो स्पीच एक्ट थ्योरी है ये प्रैग्मेटिक्स की एक फॉर्म है जिसके अंदर हम, हम मुख्तलिफ तरीक़ों से देखते हैं, जिसके अंदर के जो लफ्ज़ होते हैं वो सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए यूज़ नहीं होते बल्कि मुख्तलिफ एक्शन को परफॉर्म करने के लिए यूज़ होते हैं। तो स्पीच एक्ट थ्योरी की हम शुरू से इस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं कि ये लिंग्विस्टिक एक्शन होते हैं। Speech act theory consider the the levels of action at which utterances are said to be perform. कि जो स्पीच एक्ट थ्योरी है इसमें जो लेवल्स ऑफ एक्शन होते हैं जिसमें अटरेंस बोली जाती है या जिसमें वो काम करने होते हैं या परफॉर्म करने होते हैं, तो उस, उस उनको कंसिडर करते हैं। उसमें लोकेशनरी एक्ट हो गया, इलोकेशनरी एक्ट हो गया, पर, पर लोकेशनरी एक्ट हो गया। तो ये तीनों हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आगे जी सर्ल्स फाइव इलोकेशनरी पॉइंट्स, कि जो सर्ल के मुताबिक जो पांच इलोकेशनरी पॉइंट्स हैं जी। From, from Searle, Searle view there are only five illocutionary points that speakers can achieve on proposition in an utterance, namely कि सरल के मुताबिक पांच किस्म के इलोकेशनरी एक्ट्स हैं जो कि स्पीकर है वो अचीव कर सकता है अपनी प्रपोजिशन के अंदर जब वो बात कर रहा होता है। एक है जी the assertive, the commissive, the directive, declarative and expressive illocutionary points. तो ये हम पहले वन बाई वन हम भी हम इनको पढ़ चुके हैं, तो ये कि ये क्या क्या चीज़ें होती हैं। ये वो पांच पॉइंट्स हैं जो कि सरल ने पेश किए थे। आगे जी speech act theory and letter literacy criticism, कि स्पीच एक्ट थ्योरी के ऊपर जो क्रिटिसिज्म आया वो क्या है जी। Since 1970 speech act theory has influenced in conspicuous and varied ways the practice of literacy criticism. के 1970 के बाद जो स्पीच एक्ट थ्योरी उसके ऊपर क्रिटिसिज्म शुरू हो गया। When applied to the analysis of direct discourse by a character within a literary work, it provides a systematic but some cumbersome framework for identifying the unspoken presupposition, implication and effects of speech act. Speech act theory has also been used in a more radical radical ways. कि 1970 के बाद जो स्पीच एक्ट थ्योरी है इसके ऊपर लोगों ने क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दिया कि कि, कि ये मतलब जो अनस्पोकन वर्ड्स हैं उनका फिर क्या होगा, क्योंकि जो स्पीच एक्ट थ्योरी है उसमें सिर्फ स्पोकन वर्ड्स के ऊपर फोकस किया गया है। अनस्पोकन जो वर्ड्स हैं, जो नॉन वर्बल क्यूज़ होते हैं उनके ऊपर ये जो प्री सपोजिशन वगैरह होती हैं लैंग्वेज के अंदर, उनके ऊपर इसका ख़ास फोकस नहीं किया गया था, जिसकी वजह से इसको क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा आफ्टर 1970 के बाद।
तो ये क्रिटिसिज्म है जी स्पीच एक्ट थ्योरी का कि इसमें नॉन वर्बल क्यूज़ जो होते हैं, ये जो प्री सपोजिशन है उन, उनके ऊपर फोकस नहीं किया गया। अगर in speech act theory the hearer is seen as playing a passive role, और इसके साथ साथ जो स्पीच एक्ट थ्योरी है उसके ऊपर जो, जो सुनने वाला है उसका एक पैसिव रोल होता है, मतलब उसको कोई ख़ास किरदार नहीं होता, तो इसलिए भी इसके ऊपर ज़्यादा यानी क्रिटिसिज्म किया गया कि भाई स्पीकर के को आपने एक पूरा एक्टिव रोल दे दिया और जो सुनने वाला जो हेयरर है उसको आपने कुछ नहीं दिया। आगे जी the illocutionary force of a particular utterance is determined with regard to the linguistic form of the utterance. और जो, जो इलोक्यूशनरी फोर्स है पार्टिकुलर अटरेंस की वो डिटरमाइन करती है कि आपने कौन सा लिंग्विस्टिक फंक्शन परफॉर्म करना है किसी भी अटरेंस, अटरेंस के ज़रिए। तो ये भी क्रिटिसिज्म था। आगे जी interactional aspects are thus neglected, तो जो आपके इंटरेक्शनल एस्पेक्ट्स हैं वो स्पीच एक्ट थ्योरी के अंदर निगलेक्ट होते हैं कि आप जो दूसरे का रिस्पॉन्स है वो आप नहीं सुनते हैं, सिर्फ मतलब आपने हेयरर को आपने पैसिव रोल दे दिया है, तो जो फिर इंटरेक्शन में दोनों तरफ से आपका कन्वर्सेशन होती है, तो इसलिए वो स्पीच एक्ट थ्योरी के अंदर आपने निगलेक्ट किया, इसलिए इसके ऊपर क्रिटिसिज्म होता है। आगे जी however conversation is not just a mere chain of independent illocutionary forces, rather speech acts are related to other speech acts within with a wider discourse context. तो जो कन्वर्सेशन के मुख्तलिफ जो एक्ट्स हैं वो आपने इसमें मतलब इग्नोर कर दिए हैं, तो इसलिए स्पीच एक्ट थ्योरी के ये मुख्तलिफ किस्म के आपके ड्रॉबैक्स हैं। तो आगे जी cooperative principle and, and discourse, जो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल और डिस्कोर्स का क्या तल्लुक है। Cooperative as a term used in the linguistic literature to allow the human behaviour in a conversation, कि कोऑपरेशन का मतलब होता है कि आपका लिंग्विस्टिक लिटरेचर के अंदर कि किस तरह जो इंसान बिहेव करता है कन्वर्सेशन के अंदर, वो आपका कोऑपरेटिव प्रिंसिपल होता है, उसको हम कोऑपरेशन कहते हैं कि किस तरह कोऑपरेट करते हैं इंटरेक्शन के अंदर, आपस में कन्वर्सेशन के अंदर। The conversational exchange work with when we have address and addressee, और जो कन्वर्सेशन एक्सचेंज तब होती है जब आपका एक बात करने वाला और एक बात सुनने वाला हो, मतलब दो लोग आपस में बात कर रहे हो तो आपकी जो कन्वर्सेशन होती है आपको वो नीचे एक्स वाई के जरिए मिसाल भी दे रहा है, आप इसको भी एक दफ़ा पढ़ सकते हैं। आगे जी Grice cooperative principle is a set of norms that are expected in conversation. जो ग्राइस था उसने कोऑपरेटिव प्रिंसिपल एक सेट बताया था कि कोऑपरेटिव प्रिंसिपल एक सेट ऑफ नॉर्म्स होता है जो कि कन्वर्सेशन के अंदर आप एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं लोगों से। It consist of four maxim, इसके चार मैक्स, चार टाइप्स हैं इसकी। We have to follow the order to cooperate and हम इन चीज़ों को फॉलो करते हुए हम इसको समझ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलते हैं जी आगे है जी कोऑपरेटिव प्रिंसिपल क्या होता है। कोऑपरेटिव प्रिंसिपल का मतलब ये होता है कि ये एक सेट ऑफ नॉर्म्स होता है जो कि हम कन्वर्सेशन के अंदर एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं दूसरे लोगों से, और ये चार इसके मैक्सिम्स होते हैं जि-, जिसको जिनके ज़रिए हम इसको समझ सकते हैं। पहले जी मैक्सिम ऑफ क्वालिटी, कि सबसे पहले जी क्वालिटी का मैक्सिम होता है कि as speaker we have to tell the truth और something that is provable by adequate evidence. कि एज स्पीकर सबसे पहला जो है मैक्सिम ऑफ क्वालिटी का मतलब ये होता है कि आपने जो बात करनी है वो आपने एविडेंस के ज़रिए बात करनी है और आपने सच्ची बात करनी है, इसको मैक्सिम ऑफ क्वालिटी कहते हैं। कन्वर्सेशन में ये ज़रूरी होता है। दूसरा जी मैक्सिम ऑफ क्वांटिटी, कि जो आपने बोलना है you have to be as informative as required, जितनी इन्फॉर्मेशन हमसे मांगी जाए हमने वही देनी है, क्वांटिटी का हमने ख्याल, कोई ज़्यादा ज़्यादा या कम हमने नहीं बोलना, तो इसको हम मैक्सिम ऑफ क्वांटिटी कहते हैं। आगे जी मैक्सिम ऑफ रिलेशन, रिलेशन का मैक्सिम होता है our response has to be relevant to the topic, हमारा जो रिस्पॉन्स है वो रेलेवेंट टू द टॉपिक होना चाहिए। और मैक्सिम ऑफ मैनर की बात करें तो we have to avoid ambiguity और obscurity, we should be direct and straightforward, हमें स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करनी चाहिए और पेचीदगी में पड़ने से हमें अवॉइड करना चाहिए। तो ये वो चार मैक्सिम्स हैं जो कि हमें हमारे लिए ज़रूरी होते हैं जब हम कोऑपरेटिव प्रिंसिपल की बात करते हैं। तो ये चार मैक्सिम को हम मद्देनज़र रखना चाहिए हमें। नेक्स्ट है जी फ्लोटिंग द कोऑपरेटिव प्रिंसिपल, कि हम किस तरह फ्लोट कर सकते हैं कोऑपरेटिव प्रिंसिपल को। Differences between flouting and violating maxims, कि किस तरह क्या फ़र्क होता है फ्लोटिंग और वायलेटिंग मैक्सिम्स के अंदर। Thomas and Cutting discuss difference between flouting and violation maxim, कि जो थॉमस था और जो कटिंग था उन्होंने जो फ्लोटिंग और वायलेटिंग मैक्सिम्स है उसके दरमियान डिफरेंस को वाज़ेह किया था। A speaker is flouting a maxim if they do not observe a maxim but has no intention of deceiving or misleading the other person. कि वो फ्लोटिंग की बात कर रहा है कि फ्लोटिंग मैक्सिम की बात अगर वो कर रहा है कि जो एक स्पीकर है वो अगर कोई बात करे, वो किसी भी मैक्सिम को, जो चार मैक्सिम कन्वर्सेशन के आपको बताएँ उनको फॉलो ना करे, लेकिन उसका मकसद ये ना हो कि वो किसी को धोखा दे रहा है या मिसलीड कर रहा है, तो उसको हम फ्लोटिंग कहते हैं। मतलब अनइंटेंशनली अगर वो किसी भी मैक्सिम को फॉलो नहीं कर रहा तो उसको फ्लोटिंग कहते हैं। और वायलेटिंग की अगर आप बात करें, a person is violating a maxim if there is likelihood that they are liable to mislead the other person. लेकिन अगर वो किसी मैक्सिम को यूज़ ना करे और उसका मकसद हो किसी दूसरे बंदे को मिसलीड करना, तो फिर वो वायलेट कर होगा, वायलेटिंग मैक्सिम होगा। तो आपको पता गया फ्लोटिंग क्या होता है, जब बंदे की इंटेंशन ना हो मिसलीड करने की, और जब इंटेंशन हो मिसलीड करने की तो उसको वायलेटिंग मैक्सिम कहते हैं। तो ये डिफरेंस है। नेक्स्ट है जी, According to Grice, 1975, the purpose of cooperative principle is to get effective communication as informative as clearly. कि अकॉर्डिंग टू ग्रेस, ग्रेस जो था उसके मुताबिक जो मकसद था कोऑपरेटिव प्रिंसिपल था का वो ये था कि हमने कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बनाना है और इंफॉर्मेटिव बनाना है, ये मकसद था। In a conversation, a speaker and a hearer are supposed to respond to each other in their turn with the needed information that benefits both of them. और उसके मुताबिक, ग्रेस के मुताबिक जो कन्वर्सेशन है उसका मतलब ये होता है कि एक बोलने वाला हो और एक सुनने वाला हो, और वो एक दूसरे के साथ रिस्पॉन्ड कर रहे हों और इन्फॉर्मेशन का तबादला कर रहे हों, इतनी इन्फॉर्मेशन वो दें जिसकी ज़रूरत हो और जो कि फ़ायदे के लिए, दोनों के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल हो सके, तो उसको हम कन्वर्सेशन कहते हैं। आगे जी, by giving the required information they can understand each other utterances. वो एक दूसरे को रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज करके एक दूसरे की अटरेंसेस को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। Therefore cooperative principle is widely applied to the exploiting both written and spoken. इसलिए जो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल है ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है अप्लाइड लिंग्विस्टिक के अंदर, अप्लाइड अप्लाइड लिंग्विस्टिक के अंदर क्योंकि इसके ज़रिए हम जो रिटन है, ये जो स्पोकन टेक्स्ट है, उसको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो ये आपको पता चल गया कि जो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल है वो क्या होता है, उसमें कौन से मैक्सिम्स इस्तेमाल होते हैं और उसमें फिर वायलेशन क्या होती है और फ्लोटिंग क्या होती है, ये सारा आपने देख लिया। इसके बाद आगे नेक्स्ट चलते हैं जी। नेक्स्ट है जी पोलाइटनेस फेस एंड डिस्कोर्स कि पोलाइटनेस फेस और डिस्कोर्स क्या होता है। The notion of face comes from Goffman's कि नोशन जो फेस का नोशन है ये गोफमैन ने मुतारिफ करवाया था 1967 के अंदर। Work on face and from the English folk notion of face तो उसने एक वर्क ऑन उन्होंने फेस के ऊपर काम किया था और एक इंग्लिश के ऊपर फोक नेशन ऑफ फेस उन्होंने मुतारिफ करवाया था गोफमैन ने। और पोलाइटनेस की बात करें, politeness and face are important for understanding why people choose to say thing in a particular way in spoken and written discourse. Politeness और फेस का मतलब होता है कि हमारे लिए ये समझना ज़रूरी होता है कि जो लोग हैं, जो कोई बात करते हैं तो वो किस तरह एक मखसूस तरीके से एक पर्टिकुलर वे के ज़रिए किसी भी स्पोकन या रिटन डिस्कोर्स के अंदर वो जुमलों का इस्तेमाल करते हैं। तो हमें पोलाइटनेस और फेस की थ्योरी के अंदर हम पढ़ते हैं कि किस तरह हम हम समझते हैं कि किस तरह लोग मुख्तलिफ पर्टिकुलर वे के ज़रिए स्पोकन और रिटन रिटन डिस्कोर्स को डिस्कस करते हैं। There are also situation in which one principle might become more important than other और वो कौन कौन सी सिचुएशन होती हैं जब एक प्रिंसिपल वो दूसरे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो ये सारी चीज़ें हम पोलाइटनेस के नीचे पढ़ते हैं। आगे involvement and independence in spoken and written discourse. Involvement और इंडिपेंडेंस का क्या किरदार होता है स्पोकन और रिटन डिस्कोर्स के अंदर। Two further issues in discussion of face and politeness are the notion of involvement and independence. ये फर्दर पोलाइटनेस के ही दो नोशन हैं, इन्वॉल्वमेंट और इंडिपेंडेंस, जिसको हम मज़ीद डिस्कस करेंगे। इश्यूज इन डिस्कशन के अंदर ये मुख्तलिफ इश्यूज होते हैं कि कितना बंदा इन्वॉल्व हो रहा है और कितना इंडिपेंडेंस है। The term involvement refers to the need people have to be involved with others and to show this this involvement. जो इन्वॉल्वमेंट का मतलब है कि लोगों को कितनी ज़रूरत है इन्वॉल्व होने की, इंटरेक्शन के अंदर इन्वॉल्व होने की लोगों को कितनी ज़्यादा ज़रूरत है और वो किस तरह अपनी इन्वॉल्वमेंट करते हैं किसी भी कन्वर्सेशन के अंदर। और we might show this involvement by showing our interest in someone by agreeing with them. तो हम अपनी इन्वॉल्वमेंट इस तरह शो कर सकते हैं कि हम किसी बंदे के साथ या किसी बंदे के स्टेटमेंट के साथ अगर हम एग्री कर लें तो हम उसके साथ इन्वॉल्वमेंट अपनी शो कर सकते हैं। ठीक हो गया। आगे चूजिंग ए पोलाइटनेस स्ट्रेटजी, कि आप किस तरह पोलाइटनेस की स्ट्रेटजी को चूज़ कर सकते हैं। We draw on a number of considerations when we decide on a choice of politeness strategy. तो हम जब पोलाइटनेस स्ट्रेटजी को हमने चूज़ करना हो तो हम मुख्तलिफ जो स्ट्रेटजीज हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हैं, जो मुख्तलिफ कंसिडरेशंस हैं उनको हम इस्तेमाल करते हैं। For example, are we close friends, क्या अगर हम क्लोज फ्रेंड्स हों तो हम कितना पोलाइट होंगे। Is the hearer older than, अगर हमसे जो सुनने वाला वो बड़ा हो तो इसकी बेस पे भी हम अपने पोलाइटनेस को देखते हैं कि हम इज़्ज़त से बात करते हैं बड़े से, और फ्रेंड्स से हम फ्रैंकली बात करते हैं। तो एंड वी आर सोशल इक्वल, अगर हम बराबरी की सतह पे किसी से बात कर रहे हो तो, तो ये वो तीन चार पॉइंट्स हैं जिनको हमने मद्देनज़र रखना चाहिए अपनी पोलाइटनेस स्ट्रेटजी को चूज़ करते हुए कि हमने दोस्तों से किस तरह बात करनी है, हमने बड़ों से किस तरह बात करनी है, और जो हमारे सोशल के इक्वल है उससे हमने किस तरह बात करनी है। We may consider how much or how little power the hearer has over us. और हमने ये भी जहन में रखना है कि जिससे हम बात कर रहे हैं उसकी पावर हमसे ज़्यादा है या हमसे कम है। ये भी एक कंसिडरेशन है। For example am I talking to my boss, अगर हम अपने बॉस से बात कर रहे हो या हम अपने किसी पुलिस मैन से बात कर रहे हो या हम सर्विस एम्प्लॉय के साथ या जज के साथ बात कर रहे हो, तो ये वो सारे कंसिडरेशन हैं जिनको हमने जहन में रखना है पोलाइटनेस थ्योरी को या पोलाइटनेस, पोलाइटनेस को चूज़ करते हुए, पोलाइटनेस स्ट्रेटजीज़ को, क्योंकि इन सवालों को नजर रखते हुए हमने अपनी जो स्ट्रेटजी है उसको चूज़ करना है। Face and politeness across culture, और फेस और पोलाइटनेस मुख्तलिफ कल्चर्स में वेरी करती है। It is important to point out that the specific nature of face and politeness varies from society to society and from culture to culture. कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो पोलाइटनेस थ्योरी है वो ये सोसाइटी टू सोसाइटी और कल्चर टू कल्चर चेंज होती है, इसके हर कल्चर में अपने मीनिंग होते हैं। In some societies parents have more rights to interfere in the domestic affairs of adult. मिसाल वो दे रहा है कि कुछ मुआशरों में ये होता है कि जो पेरेंट्स होते हैं उनके पास ज़्यादा इख्तियार होता है कि वो अपने बच्चों की ज़िंदगी का फैसला करते हैं, लेकिन कुछ मुआशरों में ऐसी ऐसा नहीं होता, ऐसा बुरी बात समझी जाती है। तो ये इस तरह कल्चर डिफरेंस पाया जाता है। In some culture refusal of any offer में भी, और कुछ में अगर आपने किसी ऑफ़र को रिफ्यूज़ करना है तो आप मोर पोलाइट तरीके से करेंगे, और किसी में आप अपोजिट तरीके से भी सख्ती से भी मना कर सकते हैं किसी भी प्रपोजल को या रिफ्यूज़ल को। तो ये मतलब सोसाइटी टू सोसाइटी ये जो पोलाइटनेस की थ्योरी है ये वेरी करती है। Idle sees politeness in Japanese as some help to maintain communication. तो जो I D seize ये मतलब जापान से आपको मिसाल दे रहा है कि, कि किस तरह in Japanese politeness is less strategic and more, more a matter of socially obligatory linguistic choices through which social harmony is achieved. तो वो कह रहा है कि जापान में जो पोलाइटनेस है उसको ज़्यादा स्ट्रेटजिक तरीके से देखा जाता है और उसको एक नेशनल हार्मोनी अचीव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हर सोसाइटी का अपने रूल्स होते हैं इसके बारे में। It is important to remember then that the use of language will vary often vary across culture. तो इसलिए ये ज़रूरी है कि हम याद रखें कि जो पोलाइटनेस की थ्योरी है ये कल्चर टू कल्चर और सोसाइटी टू सोसाइटी चेंज होती रहती है। हर सोसाइटी में इसका अपना मतलब होता है और इसकी जो चॉइसेस होती है स्ट्रेटजीज की वो सोसाइटी टू सोसाइटी डिफर करती है। वो आपको मिसाल दे रहा है gift giving is an example of politeness strategy that varies across culture. जो गिफ्ट देने की एक रिवायत है ये पोलाइटनेस की एक स्ट्रेटजी।